नमस्कार, स्वागत है Rajya Sabha TV में। आपके साथ मैं हूँ अभिलाषा पाठक। आइए शुरुआत करेंगे इस वक्त की हेडलाइंस के साथ। मिशन शक्ति का सफल परीक्षण कर अंतरिक्ष के क्षेत्र में महाशक्ति बना भारत। अमेरिका, रूस और चीन के बाद बना लो अर्थ ऑर्बिट में लाइव सैटेलाइट को मार गिराने वाला चौथा देश। उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री समेत कई नेताओं ने वैज्ञानिकों को दी बधाई। एंटी सैटेलाइट मिसाइल परीक्षण को लेकर चीन और पाकिस्तान की आशंका को भारत ने किया खारिज। विदेश मंत्रालय ने कहा, किसी देश के खिलाफ नहीं है परीक्षण। चीन ने अंतरिक्ष में शांति बनाए रखने और पाकिस्तान ने अंतरिक्ष में सैन्यकरण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय कानून पर दिया जोर। बीजेपी ने गुजरात में तीन और लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों का किया ऐलान। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस का घोषणा पत्र जारी। प्रियंका गांधी ने अमेठी में बूथ कार्यकर्ताओं से किया संवाद। कारोबारी विजय माल्या के यूबीएचएल के शेयरों की बिक्री से मिले 1000 करोड़ रुपए। डीआरटी ने की शेयरों की बिक्री। मनी लॉन्ड्रिंग जांच को लेकर एजेंसियों ने किया था शेयरों को जब्त। और सुल्तान अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में मनप्रीत सिंह की हैट्रिक की बदौलत भारत ने कनाडा को 7-3 से हराया। टूर्नामेंट में चार मैचों में भारत की तीसरी जीत। और आइए खबरों में सबसे पहले बात करते हैं आज की बेहद अच्छी खबर की। भारत ने आज एंटी सैटेलाइट मिसाइल का सफल परीक्षण करते हुए स्पेस वॉर के क्षेत्र में नया मुकाम हासिल कर लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद देश को इस उपलब्धि की जानकारी दी और साथ ही इसरो और डीआरडीओ के वैज्ञानिकों को बधाई भी दी। सरकार ने इसे अंतरिक्ष वॉरफेयर में शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए रक्षा तैयारी करार दिया। अमेरिका, चीन और रूस के बाद भारत अब एंटी सैटेलाइट मिसाइल क्षमता रखने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया है। भारत ने अपना नाम अंतरिक्ष महाशक्ति के रूप में दर्ज करा दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र को संबोधित करते हुए कहा कि एंटी सैटेलाइट मिसाइल का इस्तेमाल करने वाला भारत चौथा देश बन गया है, जो हर भारतीय के लिए गर्व का पल है।
अपना नाम अंतरिक्ष महाशक्ति स्पेस पावर के रूप में
इससे पहले दुनिया के सिर्फ तीन देश, अमेरिका, रूस और चीन ऐसा कर सकते थे।
भारत ने आज अपना नाम अंतरिक्ष महाशक्ति, स्पेस पावर के रूप में दर्ज करा दिया है। अब तक दुनिया के तीन देश, अमेरिका, रूस और चीन को यह उपलब्धि हासिल थी। अब भारत चौथा देश है जिसने आज यह सिद्धि प्राप्त की है। हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है। जिन्होंने इस असाधारण सफलता को प्राप्त करने में योगदान
प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत ने अंतरिक्ष में सतह से 300 किलोमीटर ऊंचाई पर मौजूद एलईओ सैटेलाइट को मार गिराया है।
कुछ ही समय पूर्व हमारे वैज्ञानिकों ने अंतरिक्ष में, स्पेस में 300 किलोमीटर दूर एलईओ लो अर्थ ऑर्बिट में एक लाइव सैटेलाइट को मार गिराया है।
प्रधानमंत्री ने बताया कि ये पूर्व निर्धारित लक्ष्य था। हमारे वैज्ञानिकों ने लो अर्थ ऑर्बिट में एक लाइव सैटेलाइट को मार गिराया है।
कक्षा में खतरनाक वस्तुओं को पहचानती है और उन्हें नष्ट कर देती है।
उसने एंटी सैटेलाइट मिसाइल को मार गिराया है। केवल तीन मिनट में सफलता के साथ ये मिशन पूरा हुआ। ये मिशन शक्ति बहुत कठिन मिशन था।
एलईओ लो ऑर्बिट में यह लाइव सैटेलाइट जो कि एक पूर्व निर्धारित लक्ष्य था, उसे anti satellite A sat missile द्वारा मार गिराया गया है। सिर्फ तीन मिनट में सफलतापूर्वक यह ऑपरेशन पूरा किया गया है। मिशन शक्ति, मिशन शक्ति यह अत्यंत कठिन ऑपरेशन था।
उन्होंने कहा कि ये परीक्षण किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संधि का उल्लंघन नहीं करता। हमारा मकसद शांति बनाए रखना है, युद्ध का माहौल बनाना नहीं।
भारत हमेशा से ही अंतरिक्ष में हथियारों की होड़ के विरुद्ध रहा है और इससे इस नीति में कोई बदलाव नहीं आया है। आज का यह परीक्षण किसी भी तरह के अंतर्राष्ट्रीय कानून अथवा संधि समझौतों का उल्लंघन नहीं करता है। हम आधुनिक तकनीक का उपयोग देश के 130 करोड़ नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्याण के लिए ही करना चाहते हैं।
प्रधानमंत्री ने देश को संबोधित करते हुए कहा कि मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके। उन्होंने अभियान से जुड़े सभी वैज्ञानिकों और देशवासियों को सफलतापूर्वक परीक्षण के लिए बधाई दी। Bureau report, Rajya Sabha TV. उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने मिशन शक्ति की सफलता के लिए भारतीय अंतरिक्ष वैज्ञानिकों को बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि एंटी सैटेलाइट मिसाइल के सफल प्रक्षेपण के साथ भारत दुनिया की एक अंतरिक्ष महाशक्ति बन गया है। इधर केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली ने आज मिशन शक्ति की कामयाबी पर बीजेपी की ओर से बयान दिया। उन्होंने कहा कि ये क्षमता दुनिया में बदलती जियोपॉलिटिक्स के लिहाज से काफी अहम है। बहुत समय पहले से हमारे वैज्ञानिकों के पास इसे बनाने की क्षमता थी, लेकिन पिछली केंद्र सरकार ने इसकी अनुमति नहीं दी। कांग्रेस पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि अपनी नाकामी पर पीठ थपथपाने वालों को इसका ध्यान रखना चाहिए। ये पूरी प्रक्रिया 2014 में शुरू हुई।
इसका पूरा प्रक्रिया 2014 के बाद जब प्रधानमंत्री जी ने अनुमति दी और हमारे वैज्ञानिकों ने इस शोध का कार्य किया है। जो पुराने युद्ध होते थे और जो अगले युग, युग के युद्ध होंगे वो अलग-अलग होंगे। इस विश्व की उस जियोपॉलिटिकल सिचुएशन में है जिसमें हमारी तैयारी ही हमारा सबसे बड़ा डेटरेंट है। भारत की केवल शक्ति ही नहीं बढ़ेगी, हमारी क्षमता की इस क्षेत्र के अंदर हम शांति कायम रखें।
उधर कांग्रेस, टीएमसी, बीएसपी समेत कई दलों ने मिशन शक्ति की कामयाबी को लेकर प्रधानमंत्री के संबोधन को सियासत करार दिया है। इस पर पलटवार करते हुए बीजेपी नेता और वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा कि विपक्ष को इस पर सवाल उठाने की जगह देश के बढ़ते आत्मविश्वास और वैज्ञानिकों के साथ खड़ा होना चाहिए।
मुझे लगता है कि बालाकोट और पुलवामा में एक ऐतिहासिक भूल करने के बाद इतिहास ने हिंदुस्तान के विपक्ष को एक और अवसर दिया उस गलती को सुधारने का, कि जब हमारे वैज्ञानिकों ने अपने देश की ताकत बढ़ाई है कम से कम उस देश के विश्वास के साथ, देश के कॉन्फिडेंस के साथ, उन वैज्ञानिकों के साथ तो खड़े होकर अपना दायित्व निभाइए।
डीआरडीओ चीफ जीएस रेड्डी ने कहा है कि एंटी सैटेलाइट मिसाइल परीक्षण ने हमारी क्षमता और इच्छा शक्ति को दिखाया है और हमारी सुरक्षा के लिए ये बेहद अहम है। उन्होंने कहा कि इस परियोजना को दो साल पहले सरकार की ओर से मंजूरी दी गई थी और इस पर तेजी से काम हुआ। ये पूरी तरह से स्वदेशी तकनीक है। डीआरडीओ के पूर्व प्रमुख वीके सारस्वत ने भी दावा किया है कि यूपीए सरकार के दौरान मिशन शक्ति तकनीक की पेशकश की गई थी, लेकिन उस समय इसकी इजाजत नहीं दी गई थी।
एसेट मिसाइल लॉन्च भारत के लिए कितनी बड़ी कामयाबी है, इसके बारे में डीआरडीओ के पूर्व प्रमुख वीके सारस्वत खुद बताएँगे। सर ये बताइए, अब भारत जिस क्लब में शामिल हो गया है, चौथा देश है, एक कितनी बड़ी उपलब्धि है हमारे लिए?
यह हमारे देश के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है, क्योंकि हमारा जो वारफेयर का फोर्थ डायमेंशन होता है, जिसको कि स्पेस डायमेंशन कहते हैं, उसके ऊपर हमने विजय प्राप्त कर ली है। अब हमारे पास एसेट के रूप में एक ऐसा वेपन सिस्टम आ गया है कि अगर किसी ने गलती से भी हमारे किसी स्पेस ऑब्जेक्ट को हानि पहुंचाने की कोशिश की तो हम उसको मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। टेक्नोलॉजिकली भी ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, क्योंकि एक ऑब्जेक्ट जो कि सात आठ हज़ार मीटर पर सेकंड की की स्पीड से किसी 300 किलोमीटर की कक्षा में घूम रहा है, उसको वन मिली सेकेंड की एक्यूरेसी से इंटरसेप्ट कर लेना, ये एक टेक्नोलॉजिकली एक बहुत बहुत बड़ा अचीवमेंट है।
सर 2012 में जब अग्नि फाइव लॉन्च हुई थी तो ये, ये आपकी तरफ से कहा, क्योंकि आप उस समय तत्कालीन डीआरडीओ प्रमुख थे, कि हम लोग इस ऐसे ए सेट को का परीक्षण कर सकते हैं, लेकिन नहीं कर पाए। क्या पॉलिटिकल लीडरशिप की कमी थी या क्या दिक्कतें थी?
देखिए, हमारे पास उस समय कैपेबिलिटी थी और हमने ये भी कहा था कि हमें कुछ बिल्डिंग ब्लॉक्स और बनाने पड़ेंगे और उन बिल्डिंग ब्लॉक्स को बनाने के बाद हम इसको डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं। हमारी सिमुलेशन की जो एक्सरसाइज की गई थी उसमें हमारे रिजल्ट्स पॉजिटिव थे और यही हमने प्रेस में और यही हमने उस समय की गवर्नमेंट को बताया था कि हमें भाई साहब क्लियरेंस दे दीजिए जिससे कि हम इसमें कार्य कर सकें। अनफॉर्चुनेटली उस समय वो क्लियरेंस नहीं मिला। शायद उस समय की गवर्नमेंट का विज़न नहीं रहा हो या उनकी कोई और प्रायोरिटीज़ रही हो या कोई डर रहा हो किसी तरह का कि शायद विदेशी पावर्स जो है उनको किस तरह से मतलब दबा सकें, मुझे नहीं मालूम क्या कारण थे, पर हमें कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिला। जब पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिला तो हम इस बारे में इस इस दिशा में कार्य नहीं कर पाए।
लेकिन अगर मिल गया होता तो क्या कुछ तस्वीर बदली होती?
अगर पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल गया होता तो हम ये लॉन्च जो आज हमने 2019 में किया है, प्रोबेबली 2014 या 15 में कर सकते थे।
ये जो एसेट का लॉन्च किया गया है पूरी तरह से शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए है, लेकिन भारत की क्षमता अंतरिक्ष क्षेत्र में बढ़ चुकी है। संजय कुमार के साथ पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
मिशन शक्ति के तहत एंटी सैटेलाइट मिसाइल परीक्षण करने पर चीन और पाकिस्तान की आशंकाओं को भारत ने खारिज किया है। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि भारत का परीक्षण किसी देश के खिलाफ नहीं है और उसका हथियारों के दौड़ में शामिल होने का कोई इरादा नहीं है। चीन ने कहा कि उम्मीद है सभी देश अंतरिक्ष में शांति बनाए रखेंगे। चीन ने ऐसा ही परीक्षण जनवरी 2007 में किया था। वहीं पाकिस्तान ने कहा कि अंतरिक्ष को सैन्यकरण करने से बचना चाहिए और जिन देशों से ने पहले इस तरह का परीक्षण किया है उन उनकी कड़ी निंदा उन्होंने की और अंतरिक्ष में सैन्य खतरों को समझेंगे और इसे रोकने का काम करेंगे, ये बात पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने कही है। और आइए अब रुख कर लेते हैं लोकसभा चुनाव से जुड़ी हुई खबरों का। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस अध्यक्ष ममता बनर्जी ने लोकसभा चुनाव के लिए घोषणा पत्र जारी किया। ममता बनर्जी ने कहा कि तृणमूल कांग्रेस ने राज्य के हित को ध्यान में रखकर चुनाव घोषणा पत्र जारी किया है, लेकिन राष्ट्रीय स्तर पर सामान्य न्यूनतम कार्यक्रम के आधार पर सरकार का गठन होगा। तृणमूल कांग्रेस जीएसटी समीक्षा करेगी और समीक्षा के बाद जीएसटी लागू किया जाएगा। तृणमूल कांग्रेस योजना आयोग को फिर से पुनर्जीवित करेगी। गौरतलब है कि पश्चिम बंगाल की बयालीस सीटों पर सात चरणों में चुनाव होने हैं। बीजेपी की केंद्रीय चुनाव समिति ने गुजरात के तीन सीटों के लिए लोकसभा उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी है। इनमें बनासकांठा से परबत भाई पटेल, पोरबंदर से रमेश धादुक और पंचमहल से रतन सिंह का नाम शामिल है। उधर भोजपुरी के सुपरस्टार कहे जाने वाले एक्टर दिनेश लाल यादव निरहुआ भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। दिनेश लाल यादव निरहुआ ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात कर लखनऊ में बीजेपी को ज्वाइन किया। कहा जा रहा है कि वहां चुनाव भी लड़, वो चुनाव भी लड़ सकते हैं इस बार।
हम जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं। हम भी चाहते हैं कि देश में जो है फिर से नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने और इसलिए हम जुड़ रहे हैं और आगे जो भी आदेश होगा।
वहीं कांग्रेस में भी स्टार्स की एंट्री हो रही है। फिल्म अभिनेत्री उर्मिला मातोंडकर कांग्रेस में शामिल हो गई हैं। इस मौके पर मिलिंद देवड़ा और संजय निरुपम समेत महाराष्ट्र कांग्रेस के कई नेता मौजूद थे। मिलिंद देवड़ा मुंबई कांग्रेस समिति के अध्यक्ष बनाए गए हैं। उर्मिला मातोंडकर कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात करने के बाद कांग्रेस में शामिल हुई। उर्मिला मातोंडकर ने कहा कि इस समय देश को ऐसे नेता की जरूरत है जो सबको साथ लेकर चले।
आज के दौर में जबकि केंद्र में ये पार्टी सत्ता में ना होने के बावजूद मैं पूरे जद्दोजहद से, मैं पूरे अपने थिंकिंग, मेरे पूरे जो आचार विचार सबके साथ अगर इस कांग्रेस पार्टी से जुड़ना चाहती हूँ, मैंने मेरी ज़िंदगी में कोई चीज़ हाफ हार्टेडली नहीं की है, ना मैं ये करना चाहूँगी, क्योंकि जब आप लोगों के बीच उनकी सेवा करने का अंदेशा लेके जाते हो तो ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो मैं कहीं जाने वाली हूँ नहीं, मैं यहीं हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया।
प्रयागराज और वाराणसी का दौरा करने के बाद अब कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी एक बार फिर उत्तर प्रदेश दौरे पर हैं। प्रियंका आज कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के संसदीय क्षेत्र अमेठी पहुँची। कांग्रेस महासचिव ने बूथ कार्यकर्ताओं के साथ चुनावी मीटिंग भी की। प्रियंका गांधी ने कहा कि अमेठी हमारा घर है और परिवार है। प्रियंका गांधी ने कार्यकर्ताओं से ये भी कहा कि इस बार उन्हें पूरे देश में प्रचार के लिए जाना है, इसलिए वो अमेठी में ज्यादा वक्त नहीं दे पाएँगी। आपका हर वोट कीमती है, वोट आपके सही उम्मीदवार को जा रहा है या नहीं, ये शंका अब दूर हो जाएगी। वीवीपैट यानी voter verifiable paper audit trail इस बात की तस्दीक करेगा कि मतदाता ने जिस उम्मीदवार को वोट दिया है वो उसी के खाते में गया है या नहीं। लोकसभा चुनाव में मतदान के लिए 10 लाख बूथ बनाए जाएँगे, सभी पर voter verifiable paper audit trail का इस्तेमाल किया जाएगा। दिल्ली में हमारे संवाददाता ने वीवीपैट के इस्तेमाल करने के तरीके का जायजा लिया।
इस बार के लोकसभा चुनावों में जब आप अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे तो ईवीएम मशीन के साथ आप वीवीपैट मशीन भी देखेंगे। लेकिन ये वीवीपैट मशीन काम कैसे करती है, इसको जानने के लिए हम दिल्ली के इलाके में हैं जहाँ पे लोगों को इस प्रक्रिया से रूबरू कराया जा रहा है। इस इस प्रक्रिया को हम भी यहाँ पे समझने आए हैं और हमारे साथ assistant electoral election officer Sunil ji हैं। सुनील जी, ये वीवीपैट मशीन किस तरह से काम करेगी? ईवीएम पे तो हम अब तक वोट देते आए हैं, लेकिन वीवीपैट पूरे देश में इस बार नया है, कैसे इस्तेमाल की जाएगी?
देखो, ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है 2013 का, जिसमें हर इलेक्शन में आपसे दो हज़ार तेरह के बाद वीवीपैट का इस्तेमाल कंपलसरी है। अब वीवी पहले तो है ईवीएम क्या चीज़ है? ईवीएम है ये बैलेट यूनिट और ये कंट्रोल यूनिट और बैलेट यूनिट। इसके साथ अब इलेक्शन में एक और चीज़ क्या जुड़ गई है, वीवीपैट। वीवीपैट में क्या होता है कि जो भी वोटर अपना वोट डालता है वो उसमें एक स्लिप निकलेगी, सात सेकंड के लिए डिस्प्ले में आएगी, आप देख सकते हो किस कैंडिडेट को वोट किया है। मैं आपको अभी डेमोन्स्ट्रेशन दिखाता हूँ इसका। ये मशीन अभी रेडी है। अब मैं कंट्रोल यूनिट में पहले एक वोट अलाउ करता हूँ किसी को। ये मैंने बटन दबाया। अब एक कोई सा भी एक आप एक वोट डाल के दे, देखिए यहाँ पे।
किसको वोट देना, कैंडिडेट है ये, इन्होंने पाँच नंबर पे दबाया। अब या वैसे तो सीक्रेट होता है, लेकिन अब दिखाने के लिए पाँच नंबर को पाँच आ गया, तो ये वोटर उसी समय अपना वोट चेक कर सकता है। ये जो स्लिप है सात सेकंड के लिए डिस्प्ले में आएगी यूनिट में, आप सात सेकंड में क्रॉस चेक कर सकते हैं। ये इल्ज़ाम नहीं लग सकता कि जी हमने बटन दबाया इसको, हमें मालूम नहीं कहाँ गई वोट किसको, तो वीवीपैट में आप देख पाते हो। ये वीवीपैट अब से हर इलेक्शन में कंपलसरी हो गई है।
दरअसल तमाम राजनीतिक पार्टियों की शिकायतों के बाद ही सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को ये सुनिश्चित करने को कहा था कि इस बार के जो लोकसभा चुनाव होंगे उसमें वीवीपैट मशीन्स का इस्तेमाल किया जाए। चुनाव आयोग ने ही जिम्मेदारी ली है और अब मतदान शुरू होने से पहले कोशिश की जा रही है कि हर आम नागरिक को वीवीपैट मशीन की प्रक्रिया से रूबरू करवाया जाए। कैमरा पर्सन सुधांशु के साथ अनु दीवान, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
और ये बात करते हैं गोवा की एमजीपी के दो विधायकों ने अपनी पार्टी से अलग होकर सत्तारूढ़ बीजेपी में शामिल होने के बाद गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने उप मुख्यमंत्री सुदीन धवलीकर को कैबिनेट से हटा दिया। धवलीकर एमजीपी के एकमात्र विधायक थे जो पार्टी से अलग नहीं हुए थे।
He is doing the anti uh, activity uh, against whatever the, our um, tie-up we did while doing the alliance government. Uh, his brother, the Deepak Dhavalikar, is contesting from the Shiroda. Uh, again and again we have requested him, so that but uh, he is not uh, ready to listen. So have we took the decision, and there already there are two members had willingly they have merged into the our party, so that we have decided to uh, drop.
फरार कारोबारी विजय माल्या के यूनाइटेड ब्रिजेस होल्डिंग्स लिमिटेड के शेयरों की बिक्री से 1008 करोड़ रुपए मिले हैं। इन शेयरों की बिक्री ऋण वसूली न्यायकरण डीआरटी ने की है। प्रवर्तन निदेशालय ने इस बात की जानकारी दी। ईडी ने कहा कि विजय माल्या के खिलाफ चल रही मनी लॉन्ड्रिंग जांच को लेकर एजेंसियों ने शेयरों को जब्त किया था। ये शेयर येस बैंक के पास पड़े थे। कर्नाटक हाईकोर्ट ने हाल ही में बैंक को बेंगलुरु स्थित ऋण वसूली न्यायाधिकरण के पक्ष में इन शेयरों को सुपुर्द करने का आदेश दिया था। उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले से बीजेपी सांसद अंशुल वर्मा ने चुनाव से ठीक पहले बीजेपी का साथ छोड़ दिया। सांसद अंशुल वर्मा सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव की मौजूदगी में समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए। टिकट नहीं दिए जाने के कारण सांसद अंशुल वर्मा पार्टी से काफी समय से नाराज चल रहे थे।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने देश के सभी शैक्षणिक संस्थानों से छात्रों को गुणवत्तापूर्ण, सस्ती, सार्थक शिक्षा मुहैया कराने पर जोर दिया। उपराष्ट्रपति ने ranking of engineering and management educational institutes in India कार्यक्रम में इंजीनियरिंग के छात्रों को पुरस्कार से सम्मानित किया। उपराष्ट्रपति ने कहा कि हमें हमेशा युवाओं की आकांक्षाओं, योग्यता और क्षमताओं का सम्मान करना होगा। उपराष्ट्रपति ने कहा कि उच्च गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से संस्थान और छात्रों के बीच विश्वास का रिश्ता कायम होता है। साथ ही उन्होंने कहा कि ज्ञान आधारित वैश्विक अर्थव्यवस्था के उभरते अवसरों के इस्तेमाल के लिए देश के पेशेवर संस्थानों की अहम भूमिका है।
The future of the country and our society is taking shape in their dreams of these youngsters. As a society, we need to respect aspirations, attitude, and capabilities of our youth. We are fortunate that we have 65% of our population which is below 35 years of age. We need to realize this demographic dividend if we can sustain our high growth rate. We need to train our youth and impart higher order of skills.
उधर क्रोएशिया यात्रा के तीसरे दिन आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने वहां की राजधानी जगरेब में भारत क्रोएशिया आर्थिक मंच की बैठक को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि भारत और क्रोएशिया के बीच व्यापार और निवेश की काफी संभावनाएं हैं। इसे बढ़ाने के लिए दोनों देशों की कंपनियां IT, pharma, स्वच्छ ऊर्जा, रक्षा, बुनियादी ढांचा, मनोरंजन, सेवा समेत कई क्षेत्रों में सहयोग कर सकते हैं। राष्ट्रपति ने कहा कि भारत में कारोबार के लिए बेहतर माहौल बना है। उन्होंने make in India, digital India जैसे कार्यक्रम में सहयोग की पेशकश की। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने व्यापार, तकनीक और निवेश के क्षेत्र में दोनों देशों की कंपनियों को मिलकर काम करने की बात की।
I invite Indian and Croatian businesses to partner with each other for trade, technology and investment collaboration. In today's globalized world, we cannot think only in terms of export and import. We must also look at integrating our value and supply chains to derive maximum benefit. I am happy that India-Croatia Business Council has been set in place. We need to energize it and seek its assistance in identifying new areas of cooperation.
Sultan Azlan Shah cup में मनप्रीत की हैट्रिक गोल की बदौलत भारतीय हॉकी टीम ने बुधवार को सुल्तान अजलान शाह हॉकी कप में कनाडा को सात तीन से हराकर भारत की तरफ से मनप्रीत सिंह 20वें, 27वें और 29वें मिनट में, वरुण कुमार 12वें मिनट पे, अमित रोहिदास उनचालीसवें मिनट पे और विवेक प्रसाद 55वें मिनट और अड़तालीस, अट्ठानवे मिनट में नीलकांत शर्मा ने निर्णायक गोल दागा और भारत को जीत दिला दी। आपको बता दें कि भारत की ये टूर्नामेंट में चार मैचों में तीसरी जीत है और ये मैच ड्रॉ रहा था। इससे पहले भारतीय हॉकी टीम ने मंगलवार को मेजबान मलेशिया को चार दो से पराजित किया था। इस बुलेटिन में फिलहाल मेरे साथ इतना ही। जुड़े रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।